UP में एक बार फिर पुलिस का गैर जिम्मेदाराना रवैया सामने आ रहा है। आरोप है कि थाने में शिकायत लेकर गए पीड़ित शख्स को पुलिसकर्मियों ने गाली देकर भगा दिया। पीड़ित की बेटी ने जब इसकी शिकायत एसएसपी से की तो थाने में तैनात दीवान आग बबूला हो गया। दीवान ने साथी कर्मियों के साथ पीड़ित के घर पहुंचकर भद्दी भद्दी गालियां दी, जिसकी शिकायत पीड़ित युवती ने सीओडी के उपाध्याय से की है।
हमने 112 पे कॉल करी, नहीं लगा, 100 नंबर पे कॉल करी, नहीं लगा, फिर एसओ को फ़ोन करी, स्विच ऑफ बता रहा था, फिर एसपी को वहाँ फ़ोन करी, वहाँ से कई बार जब फ़ोन आने लगा यहाँ पे, फिर वहाँ से नाराज़ तीन पुलिस आए लोग, दो को तो नाम नहीं पता, एक का नाम पता है ओमकार सिंह, जिन्होंने यहाँ आया हमसे पूछा कि किस किस ने मारा आपके पापा को, तो हम गए बताने, वहाँ पे गए बैठे, यहाँ पे कह रहे हमको टाइम नहीं है, जल्दी चलो बताओ। हमने गया वहाँ बताया, दो लोगों को वहाँ पे पहचान भी करवाई। उसके बाद से वहाँ के पक्षों का बात सुने, मेरी बात नहीं सुने। उसके बाद से हमको भद्दी भद्दी बातें बोलने लगे वहीं से। और हमने कहा था कि मेरे पापा को लोग मारे तो मेरे पापा नंगा थे, उन्होंने हमको सीधे वही बात उलाट दिया कि कहाँ है साली नंगा हुई है, थोड़ा हम भी देख लें। उसके बाद भद्दी भद्दी बातें बोलने लगे। यहाँ पे साढ़े ग्यारह बजे रात तक यहीं थे, नशे के धूत में हमको बहुत भला बुरा कहा। ओम प्रकाश, ओमकार सिंह
क्या है ये?
सिपाही हैं निचलौल थाने के।
इनकी शिकायत आपने कहाँ कहाँ किया है?
निचलौल थाने के ओमकार सिंह सिपाही हैं। इनकी शिकायत हमने Twitter के द्वारा हर जगह पे हमने शिकायत दर्ज कर दी है, पर अभी तक कोई सुनवाई नहीं हुई है। और हमको
कोई जांच, कोई फ़ोन कॉल आया था, किसी ने कुछ पूछा है?
नहीं, किसी ने कुछ नहीं पूछा, पर जहां हम प्रैक्टिस करते हैं वहां पे कल तीन पुलिस वाले गए थे लोग कि चलो उसको सुलह सपाटी कर लो, और ऐसा नहीं है कि वो उनसे गलती हुई है तो गलती को एक्सेप्ट कर रहे हैं, उनको छोड़ दो। और फिर एक सुबह में एक लोगों को भेजे थे लोग जिसको हम नहीं जानते हैं, उन्होंने कहा कि अभी तुम छोटी बच्ची नहीं हो, बड़ी हो गई हो, कुछ भी हो सकता है तुम्हारे साथ, जिसको हमने नहीं पहचाना।
जब इस बारे में सीओडी के उपाध्याय से बात की गई तो उन्होंने बताया कि जांच में कोई भी पुलिसकर्मी दोषी पाया जाता है तो उसके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी।
सर आपके थाने द्वारा एक महिला को शायद अपशब्द पर का प्रयोग या उल्टा सीधा बोला गया सर उस संबंध में क्या जानकारी है?
इनके द्वारा अभी एक एप्लीकेशन दी गई है।
जी।
उसकी जांच करके यदि कोई भी पुलिसकर्मी दोषी पाया जाता है दोषी पाया जाता है तो नियमानुसार कार्रवाई की जाएगी।
ठीक सर।
अब सवाल ये उठता है कि भाजपा सरकार में भाजपा के कार्यकर्ता ही सुरक्षित नहीं तो फिर आम जनता अपनी सुरक्षा के प्रति कैसे संतुष्ट हो सकती है। अब देखने वाली बात यह होगी कि मोदी यूथ बिग्रेड की प्रदेश उपाध्यक्ष शिल्पा को न्याय मिल पाता है या नहीं। Punjab Kesari टीवी के लिए महाराजगंज से गुलाम गौस की रिपोर्ट।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।